Technical RNG.
Hello नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं calligraphy font की। जी हां दोस्तों, यदि आप हमारी तरह डिजाइन से लिखना चाहते हैं और इसमें जो है थ्री डी टेक्स्ट को डालना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो के अंत तक बने रहिए, क्योंकि हम इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सभी बातों को बताने वाले हैं। यदि आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ कर दीजिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, और पास में ही मिलेगा आपको घंटी का बटन, उसे भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड किए गए सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। हमें अपने मोबाइल फ़ोन में फ्रेंड्स पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि हमने अपने मोबाइल फ़ोन में पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन कर रखा है। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पे जो है अपने उस टेक्स्ट को पेस्ट कर देंगे जो हम यूनिकोड पैड से कॉपी किए हुए हैं। इस पिक्सल लैब एप्लीकेशन में हम उसे जो है पेस्ट कर देंगे। तो फ्रेंड्स आप लोग जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे हम कुछ इस प्रकार से पेस्ट कर चुके हैं। उसके बाद हमें जो है Font वाले ऑप्शन पे चले जाना होगा। फ्रेंड्स Font वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आपको जो है मिल जाएगा Font का ऑप्शन। आप यहाँ Font वाले ऑप्शन पे जाने के बाद माय फॉन्ट्स पे चले जाइएगा। यहाँ पे जो है आप नीचे स्क्रॉल करते जाइएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने ये वाला किया हुआ है, तो आप यहाँ पे जो है पैडिंग थोड़ा दे देंगे हम। तो फ्रेंड्स कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। सेम इसी प्रकार से हमने जो है अपने थंबनेल में दिखाया है, जो Font अभी आप यहाँ पे देख रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको लिखने के लिए जो है आप यूनिकोड पैड में जाएंगे, वहाँ पे आप लिख पाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लिखने के बाद आपको क्या करना होगा, सिंपल से जाना होगा फिर से वही Font वाले ऑप्शन पे। आपको जो है नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है, फिर यहाँ स्ट्रोक का ऑप्शन मिल जाएगा। स्ट्रोक को फ्रेंड्स इनेबल कर देना है। स्ट्रोक को इनेबल करने के बाद हम जो है चले जाएंगे कलर वाले ऑप्शन पे। आप कुछ भी कलर चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हम जो है रेड कलर या पिंक कलर कुछ भी चूज़ कर लेते हैं। आप किसी भी कलर को चूज़ कर लीजिएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम नीचे चले जाएंगे स्क्रॉल करते हुए, फिर यहाँ पे आपको जो है थ्री डी टेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे थ्री डी टेक्स्ट को जो है ऑप्शन मिलने के बाद आपको इन डिसेबल है, आपको इनेबल करना है। इनेबल करने के बाद यहाँ पे आपको जो है सेकेंड ऑप्शन पे चूज़ करना है। यहाँ पे कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। तो आप जो है इसे थोड़ा कम कर दीजिएगा, पाँच चार या पाँच ही हम इसे रखेंगे फ्रेंड्स। उसके बाद कलर पे जाना है। कलर को जो है हम कुछ इस प्रकार से चूज कर लेंगे, रेड वाले कलर को, डार्कन को एकदम जीरो परसेंट कर देंगे, इनेबल को फ्रेंड्स हम डिसेबल कर देंगे। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे थ्री डी टेक्स्ट को हम यहाँ तीन सौ दस पे कर देंगे।
कुछ इस प्रकार से। चाहे तो आप इसके कलर को जो है यहाँ पे पीला कर सकते हैं बैकग्राउंड। अब हम यहाँ पे जो है इसके कलर को दूसरे कलर में चेंज कर देते हैं फ्रेंड्स। जैसा कि यहाँ पे हम जो है इसे वाइट रख देते हैं, इसे वाइट या रेड रख देते हैं, आप चाहे किसी भी कलर को रख लीजिएगा। तो फ्रेंड्स इसको इतना रखने के बाद हम जो है यहाँ पे फिर से थ्री डी टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और अपने कलर को चेंज कर देंगे। आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। आपको नीचे एक और चक्र दिखेगा, यहाँ पे आप इसे कहीं पर भी सेट कर सकते हैं। आप जो है थोड़ा इसे नीचे की तरफ ही कर देंगे थोड़ा, कुछ इस प्रकार से, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे। ऐसे आपको जो है इसे सेट कर देना है। अब हम जो है इसे रोटेट करने के लिए इस पर जो है क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो हम जो है अपने आप से इसे सेट कर लेंगे फ्रेंड्स। इतना करने के बाद आप जो है इसे थोड़ा लाइट कर दीजिएगा बैकग्राउंड इसका। अब आप लोग देख पा रहे हैं कितना अट्रैक्टिव लग रहा है फ्रेंड्स थ्री डी टेक्स्ट इसका जो है। आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे इसको जो है शैडो थोड़ा दस से बारह कर देना है, इसे थोड़ा दस पे कर देना है और हार्डनेस जो है आप इसे फुल भी कर सकते हैं या कुछ भी आप इसे करके आप सही पे क्लिक कर दीजिए। तो फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारा जो है थ्री डी टेक्स्ट इनेबल हो चुका है। थ्री डी टेक्स्ट को इनेबल करने के बाद हम जो है यहाँ स्ट्रोक वाले फिर से जाएंगे। यहाँ पे ब्लैक स्ट्रोक है इसलिए ठीक नहीं दिख रहा है, हम इसे वाइट स्ट्रोक दे देंगे फ्रेंड्स। आप इसे यहाँ पे थोड़ा सा इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से, आप चाहे तो कलर को भी चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं जिस प्रकार से लिखा हूँ सेम उसी प्रकार से यहाँ पे लिख चुका है। तो फ्रेंड्स मैं आशा करता हूँ कि आप लोग थ्री डी टेक्स्ट इनेबल कर पाएंगे और इस प्रकार से लिख पाएंगे। तो दोस्तों आपको इस वीडियो में पासवर्ड मिल गया होगा। यदि आप लोग पासवर्ड पा चुके हैं तो हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे जो है आपको Font Download Link दिया गया है। वहाँ पे फ्रेंड्स एक दो नहीं पूरे के पूरे दस प्लस आपको पॉपुलर फॉन्ट्स मिलेंगे इसी प्रकार से। तो दोस्तों आपको हम फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।